दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Huawei को ट्रम्प के बैन के बाद काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इस बैन से कंपनी के लिए यूएस टेक कंपनियों के साथ बिजनेस करना मुश्किल हो गया है। इसमें से एक कंपनी अल्फ़ाबेट इंक है। Huawei के फ़ोन्स में इसी कंपनी के एंड्रॉयड OS का इस्तेमाल होता है। हालांकि अब Huawei ने घोषणा की है कि वो अपने ऑपरेटिंग सिस्टम पर काम कर रहा है। Huawei का ये ऑपरेटिंग सिस्टम उसके स्मार्टफोन में एंड्रॉयड को रिप्लेस कर देगा। इस हफ्ते Huawei के एक कार्यकारी ने घोषणा की थी कि कंपनी के अपने ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम hongmeng os होगा। यह OS जल्दी यूजर्स के लिए रोल आउट कर दिया जाएगा। कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार इसे इस साल के अक्टूबर तक रोल आउट किया जा सकता है। हाल ही में गूगल के एक्सटेंशन के बाद Huawei अगस्त 2019 तक ही एंड्रॉयड का एक्सेस कर सकता है। ग्लोबल टाइम्स की आई एक रिपोर्ट के अनुसार तो यह कहा जा रहा है कि Huawei का hongmeng OS Android के मुकाबले 60% तेज होगा। खबर की माने तो ओप्पो और वीवो ने Huawei के नए OS को टेस्ट करने के लिए अपनी टीम भेजी थी और उन्होंने यह कंफर्म किया कि Huawei का OS सच में एंड्रॉयड से 60% ज़्यादा तेज है। हम इन दावों को तो फिलहाल कंफर्म नहीं कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा रिपोर्ट में यह भी बात सामने आई है कि टेंसेंट भी Huawei की EMUI team के साथ hongmeng OS को टेस्ट करने के लिए काम कर रही है। साथ साथ कंपनी ने अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए 9 देशों और यूरोप में trademark के लिए भी अप्लाई कर दिया है। hongmeng OS को स्मार्टफोन से लेकर गैजेट्स, पोर्टेबल कंप्यूटर से लेकर रोबोट्स, कार और टीवी में भी इस्तेमाल किया जाएगा। माना जा रहा है कि hongmeng OS इस साल के अंत तक करीब 225 मिलियन डिवाइसेस में शिफ्ट किया जाएगा और उन तक ये hongmeng OS पहुंचाया जाएगा, जिसके थ्रू जो कंपनी ने गूगल ने एक्सटेंशन दी है उसको समाप्त किया जाएगा और जो यूज़र्स हैं वो hongmeng OS का इस्तेमाल कर पाएंगे और अपने मोबाइल को 60% ज़्यादा पावर अप देख पाएंगे। यानी कि दोस्तों, कंपनी तो ये दावा करती है कि उनका जो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है hongmeng OS वो तकरीबन गूगल से 60% ज़्यादा फास्ट है। तो देखते हैं दोस्तों जब तक ये रोल आउट होता है क्या होता है। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक कर दीजिएगा, नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए खुश रहे, आबाद रहे, अपने आसपास सफाई रखें और देखते रहिए अपना चैनल the tech technicals.